Welcome to Tax MasterClass. I am Advocate Anthony Williams और आप देख रहे हैं Tax MasterClass Part 4 Federal Budget 2021-22 Finance Bill 2021 जो पेश हुआ है नेशनल असेंबली में, इस पर डिबेट होगी, सेनेट में जाएगा, उसके बाद प्रेसिडेंट साइन करेंगे, Finance Act 2021 बनेगा जो टैक्स ईयर 2022 के लिए एप्लीकेबल होगा, यानी वो टैक्स ईयर जो फर्स्ट जुलाई 2021 से शुरू हो रहा है और 30 जून 2022 को ख़त्म होगा। हम बात कर रहे थे कस्टम्स एक्ट 1969 और इस साइड पर जो फाइनेंस बिल है उसके क्लॉजेज या उसके सेक्शन दिए हुए हैं और यहाँ पर फिलहाल जो है जो सेक्शंस हैं कस्टम्स एक्ट के 1969 के उसकी बात हो रही है। तो इस क्लॉज जो फाइनेंस बिल में आया है उसके तहत जो सब सेक्शन 3 है सेक्शन 45 ऑफ कस्टम्स एक्ट 1969 उसको ओमिट कर दिया जाएगा। ओमिट क्या है? रिमूव कर दिया जाएगा, क्योंकि कानून में शायद उसकी ज़रूरत नहीं या उसका कोई कॉन्फ्लिक्ट है या वो, तो ये रिमूव हो जाएगा। यहाँ जो आप डॉक्यूमेंट देख रहे हैं ये FBR की वेबसाइट पर जब आप फाइनेंस बिल या federal Budget वाले टिकर को टिक करेंगे तो जिस पेज पर आएंगे एक तो फाइनेंस बिल होगा जिसमें वो एग्जैक्ट वर्ड्स वगैरह आप देख सकेंगे। उसके अलावा सेलिएंट फीचर का एक डॉक्यूमेंट होगा जिसमें हाईलाइट्स होंगे। यहाँ हम देख रहे हैं कि एक्चुअली जो फाइनेंस बिल का जो कानून है वो मुख्तलिफ टैक्स के कवानीन को कैसे चेंज कर रहा है, अमेंड कर रहा है, ओमिट कर रहा है, सब्सटीट्यूट कर रहा है वगैरह वगैरह। तो ये चीज़ें अगर आप इस तरह स्टडी करना शुरू कर देंगे, ख़ासतौर पे अगर आप टैक्स हैं, लीगल प्रोफेशनल हैं, अकाउंटेंट हैं, कस्टम वाले हैं, तो इस तरीके से आपको एक क्लैरिटी होगी कि हर साल कानून में क्या चेंज हो रहा है। कानून का एक बेसिक स्ट्रक्चर है उसको चेंज किया जा रहा है। क्लॉज 2 है और उसमें कहा जा रहा है कि इस क्लॉज में जो सेक्शन 79 है उसको अमेंड किया जाएगा इस तरीके से कि एक न्यू क्लॉज डबल ए उसमें ऐड होगा। जब सेक्शन 79 में वो क्लॉज डबल ए ऐड होगा तो इससे टाइम लिमिट जो है ना रिड्यूस्ड हो जाएगा। Reduce the time limit allowed for decisions of cases wherein the impugned goods are lying at seaport, airport और ड्राई पोर्ट। तो ओवरऑल थीम आप देख सकते हैं कि गवर्नमेंट चाह रही है कि जो जेन्युइन टैक्स पेयर है, जो जेन्युइन इंपोर्टर है, उसको कम से कम फिजिकल, लीगल और हर्डल्स जो है ना आ, और कॉस्ट बेयर करनी पड़े। तो जो सेक्शन 79 है उसके अंदर डबल ए में जो वो डबल ए क्लॉज ला रहे हैं, उससे ये होगा कि जो टाइम लिमिट है वो कम हो जाएगी। ख़ासतौर पे अगर गुड्स पड़े हैं सी पोर्ट पर, जैसे मैंने बताया कराची और ग्वादर एयरपोर्ट पे, कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, क्वेटा वगैरह, और ड्राई पोर्ट जैसे लाहौर हो गया, पेशावर हो गया, ये जो डिफरेंट पोर्ट्स हैं उन पर अगर गुड्स पड़े हैं और कोई डिस्प्यूट हो गया है कस्टमर का, इंपोर्टर का, कस्टमर वालों के साथ, तो उसको कम से कम टाइम में डिसाइड किया जाएगा, जो बिल्कुल पॉसिबल है और इसमें कोई हर्ज भी नहीं है, क्योंकि कानून ब्लैक एंड वाइट में होता है। ब्लैक एंड वाइट का मतलब है जैसे ये ब्लैक प्रिंट है, आ, ये कागज़ वाइट, अगर ये कागज़ ब्लैक कलर में होता तो ऊपर ब्लैक में प्रिंट करते तो ये गायब हो जाता, इनविजिबल हो जाता। तो ब्लैक जो जुमला है, एक मुहावरा है ब्लैक एंड वाइट में होना, इसका मतलब ये है कि सारी बातें तो कानून में क्लियरली लिखी हुई हैं। डिस्प्यूट अगर होता है तो उसको टैक्स के कवानीन के मामले में आसानी से रिजॉल्व किया जा सकता है, अगर दोनों पार्टीज, कस्टमर, टैक्स पेयर और जो टैक्स अथॉरिटी है उनकी नीयत अगर रिजॉल्व करने वाली हो। Tax Dosti ब्रांड का मकसद ये है कि टैक्स पेयर और जो टैक्स अथॉरिटीज़ है उनके दरमियान आपका रिलेशनशिप इस तरह इंप्रूव किया जाए कि पिछले दो तीन सालों से हम ये वीडियोस बना रहे हैं, कल को मोबाइल ऐप्स और, और Tax Dosti सेंटर्स होंगे जहां आके आप कानून और FBR की रिक्वायरमेंट समझ सकेंगे। और Tax MasterClass में जैसे आपको बताया, कल को टैक्स के जो ऑफिसर्स हैं, असिस्टेंट कमिश्नर, कमिश्नर, उनकी ट्रेनिंग कराई जाएगी ताकि आपके एज ए कस्टमर वो समझ सकें कि ये बिजनेस का कस्टमर है, ये सैलरीड पर्सन है। सारे कस्टमर्स वैल्यूबल है, लेकिन हर एक कस्टमर की टैक्सेशन की नीड फ़र्क है। तो दोनों तरफ का एक ब्रिज Tax Dosti प्ले करेगी। आप हम बात कर रहे हैं कि कस्टम लॉ में क्या क्या चेंजेस हैं। प्रीवियस भी अगर आपने देखा, कस्टम लॉ को इस दफ़ा डिटेल में डिस्कस करने की ये भी वजह है कि एक तो प्रॉमिस जैसे मैंने किया है और Tax Dosti टीम की सपोर्ट से मेरी जो टीम है, जो रिसर्च में भी और काम में भी, कस्टमर्स के काम में मुझे इतना टाइम दे देती है कि मैं फिर ये वीडियोस बना सकूं। तो उस हवाले से एक तो प्रॉमिस था कि हम सारे लॉज पे बात करेंगे, और स्पेशली मैं कस्टम के कानून पे इसलिए बात कर रहा हूँ कि इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट इसलिए भी इम्पोर्टेंट हो गया है कि Tax Dosti चैनल पर अगर आप देखें तो हमने एक और सीरीज शुरू की है sell.amazon.com। तो अमेज़न.कॉम एक ई कॉमर्स, दुनिया के सबसे बड़ी ई कॉमर्स वेबसाइट है, जिस पर अब Pakistan से बैठे हुए, Pakistan से बैठकर आप आईडी जो है ना बना सकते हैं। पैसे पहले ऐसे अलाउड नहीं था, जिसका मतलब ये है कि आप चाहे छोटा बिजनेस है, बड़ा है या मीडियम साइज बिजनेस, आप अपने गुड्स एंड सर्विसेज 45 मिलियन कस्टमर्स को बेच सकते हैं, जो हर साल मिलियंस ऑफ कस्टमर्स और भी अमेज़न पर ऐड होते रहते हैं। तो उस हवाले से आप अगर अभी तक इंपोर्ट एक्सपोर्ट में आपने इंटरेस्ट नहीं लिया था तो अब गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि इस दफ़ा गवर्नमेंट ने स्मॉल, हमने प्रीवियस वीडियोस में, आप पार्ट फोर देख रहे हैं, प्रीवियस वीडियोस में स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज के हवाले से बातें की हैं कि उनके लिए इंपोर्ट एक्सपोर्ट को फैसिलिटेट करें, टैक्स लॉज वगैरह को भी इसी तरह किया है। तो आप इस मौके से फ़ायदा उठाएं और बजाय कि प्रॉफिट कमाएं स्मगल्ड गुड्स या Pakistan बेस्ड प्रोडक्ट्स पे, आप अपने प्रोडक्ट्स को वर्ल्ड क्लास बनाएं। इवन अगर आप लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग नहीं है, बड़े पैमाने पर आप मैन्युफैक्चरिंग नहीं भी करते, लेकिन जो आइटम्स आप बनाते हैं उनको आप अमेज़न पर बहुत अच्छे प्रॉफिट पर बेच सकते हैं और उसकी बहुत डिमांड हो सकती है। तो हम बात थे क्लॉज 220 पे। उसमें यह है कि वो क्लॉज जो है वो सेक्शन 80 को अमेंड करेगा, जिससे इनेबल किया जाएगा कस्टमर ऑफिसर्स को एग्जामिन करने के लिए कि goods declaration proceeds through green channel in case of information. In case of information का मतलब यह है कि अगर कस्टम वालों को कोई फ़ोन करके, ईमेल पे, व्हाट्सएप पर, टेक्स्ट पे कोई मैसेज भेजता है कि जी ग्रीन चैनल जहाँ पे चेकिंग नहीं होती, लेकिन कोई शख्स ऐसी चीज़ लेके जा रहा है जिसको उससे डिक्लेयर करना चाहिए था, जैसे अगर आप दस हज़ार डॉलर से ज़्यादा Pakistan में लाएं पूरे साल में या एक वक्त में, तो उससे ज़्यादा पे आपको डिक्लेरेशन देनी होती है। इसी तरह और गुड्स हैं डिक्लेयर करने पड़ते हैं। तो ये कस्टम ऑफिसर्स को पावर दे रही है। मैं बिल्कुल समझ सकता हूँ कि एक कल्चर ऐसा बना है कि कस्टम ऑफिसर्स और कस्टम वालों को अच्छी नज़र से नहीं देखा जाता, क्योंकि बहुत सारी उनकी वर्किंग ऐसी होती है कि वो खुद कानून को एक्सप्लॉइट और तोड़ रहे होते हैं और आपको भी मशवरा दे रहे होते हैं। लेकिन जैसे जैसे कानून में बेहतरी आ रही है वैसे वैसे कल्चर में भी बेहतरी आ रही है और आपका भी एक रोल है एज टैक्स पेयर कि आप प्रॉपरली जो है उनको गाइड करें, जैसे हम लोग आपको कर रहे हैं। क्लॉज 221 में वो कहते हैं कि एक प्रोविजो नया ऐड करेंगे सेक्शन 82 में, और उसका in order to make shipping lines responsible for re export of banned items imported in commercial quantities, यानी कि जो शिपिंग कंपनीज ऐसे आइटम्स जो Pakistan में अलाउड नहीं है लेकिन जस्ट वो थोड़ी देर के लिए लाते हैं और उसको री एक्सपोर्ट करते हैं, तो शिपिंग लाइंस वालों से पूछा जाएगा अगर वो Pakistan में ही आइटम सेल हो जाता है। And to harmonise the provisions of custom act 1969, इस कानून इस कानून जिस कानून की बात हो रही है, and the import policy order. हर साल या रेगुलरली गवर्नमेंट जो है इंपोर्ट पॉलिसी देती है कि वो चाहती है कि गवर्नमेंट में आ, मुल्क में ये चीज़ें इंपोर्ट हो। अब अमेज़न के हवाले से अमेज़न पर आप ख़रीदारी तो पाँच दस पंद्रह सालों से कर सकते हैं, क्योंकि क्रेडिट कार्ड वगैरह जब से Pakistan में सिस्टम अवेलेबल है, लेकिन अपने बिजनेस के गुड्स और सर्विसेज जो हैं आप सेल नहीं कर सकते। वो अब परमिशन मिल गई है, उसका फॉर्मल इजाज़त भी मिल गई है। अब अगर आप sell.amazon.com पे जाके अकाउंट बनाएं, अपना ई कॉमर्स स्टोर बनाएं, तो आपको जो है ना ईजिली जो है ना Pakistan का नाम भी मिल जाएगा और आप फिर वहाँ सारी डिटेल्स भर के आप कर सकते हैं। मैं ये बात यहाँ इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि बहुत सारी चीज़ें आपको Pakistan में इंपोर्ट करनी होगी और फिर उनको री एक्सपोर्ट करना होगा। सपोज करें चाइना से आपको अच्छा रॉ मटेरियल मिल रहा है, जर्मनी से मिल रहा है, और आपको पता है कि जब मैं जर्मनी वाला या मैं ये आ, जो है किसी और कंट्री का जो है ये रॉ मटेरियल या सेमी फिनिश गुड्स यूज़ करूँगा और तब मैं वो प्रोडक्ट एक्सपोर्ट करूँगा ई कॉमर्स के प्लेटफॉर्म में अमेज़न पे, तो मेरा प्रोडक्ट जो है ना बड़ा हिट जाएगा। तो यहाँ तो सिर्फ वो बात कर रहे हैं कि कुछ ऐसे आइटम्स हैं जो Pakistan में अलाउड नहीं है, लेकिन बाकी दुनिया में वो लोग वो कपड़ों में भी हो सकते हैं, खाने पीने की भी ऐसी चीज़ें हो सकती हैं, Pakistan में अलाउड नहीं है। तो शिपिंग कंपनीज अगर रिस्पॉन्सिबल हो कि जी वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं कि ये चीज़ Pakistan में सिर्फ इसलिए आ रही है कि इसको मज़ीद पॉलिश किया जाएगा, मज़ीद इम्प्रूव किया जाएगा और फिर उसको री एक्सपोर्ट किया जाए, तो उनको रिस्पॉन्सिबल किया जा रहा है। वरना ये होगा कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें Pakistan में अलाउड नहीं है, लेकिन अमेज़न पे बेचने के लिए या किसी और मुल्क में बेचने के लिए, मैंने अमेज़न की वैसे एग्जांपल दी, प्रॉब्लम हो सकता है। तो ये अच्छा गवर्नमेंट का वो है कि एक तरफ वो चेक भी रख रहे हैं कि प्रॉब्लम्स ना हो, दूसरी तरफ फैसिलिटेट भी कर। आगे देखते हैं जी कि यहाँ पे वो कह रहा है कि सेक्शन 83 बी जो है उसमें insert by insertion of the word outright to bring more clarity. तो जो कानून होता है उसके अंदर हर लफ्ज का अपना एक वजन होता है, एक अपनी एक इंपॉर्टेंस होती है। तो यहाँ पर एक आउटराइट का वर्ड यूज हो रहा है। ये एक टेक्निकल वर्ड है, लेकिन इसका लफ्जी माने या सिंपल मतलब ये है, आउटराइट का मतलब है कि फौरन, या आप कह सकते हैं कि बिला शक या इस तरह करके। तो ये सेक्शन जो है इसका ताल्लुक, जैसे कस्टम के सारे सेक्शंस का ताल्लुक वैल्यूएशन से, इंपोर्ट से, उसकी डॉक्यूमेंटेशन से, तो यहाँ पे एक वर्ड ऐड हो रहा है और जो फाइनेंस बिल आप जब देखेंगे तो पूरे सेक्शन में ये वर्ड कहाँ पे ऐड हो रहा है वो बताया गया होगा। क्लॉज 223 कहता है कि सेक्शन 88 में कस्टम अथॉरिटीज को अमेंड किया जा रहा है सेक्शन 88, तो इससे ये होगा, इनेबल किया जाएगा custom authorities to allow bona fide, bona fide amendment. Bona fide कहते हैं जहां पर गलती जो है ना बिल्कुल उसमें आपकी कोई बुरी नीयत शामिल ना हो। बोनाफाइडी यानी जो है जो आपने काम किया है वो अच्छी नीयत से किया लेकिन वो गलत हो गया, तो बोनाफाइडी अमेंडमेंट्स आप कर सकते हैं गुड डिक्लेरेशन में। तो हो सकता है आप लिख रहे हो किसी आइटम का नाम और वो आइटम जो एक्चुअली फिजिकली शिप होके, इंपोर्ट होके, एक्सपोर्ट होके जा रहा है, उसके नाम से मिलता जुलता कोई और नाम हो और आपने वो लिख दिया हो, तो अब अमेंडमेंट हो सकेगी और इसकी वजह से ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा। इस बात को भी लोगों ने मिसयूज किया, लेकिन ट्रेड को फैसिलिटेट करने के लिए कानून में सेक्शन 88 में कस्टम अथॉरिटीज को अलाउ कर दिया गया है कि वो कस्टमर यानी इंपोर्टर या एक्सपोर्टर की बोनाफाइड अमेंडमेंट, और ये बात income tax में पिछले साल अमेंड हुई थी और Tax Dosti में हमें मौका मिला और हमने बहुत सारे कस्टमर्स के जो हमारे पास नए आए थे जिनके प्रीवियस कंसल्टेंट्स ने गलतियां बहुत सारी की थी, तो उनकी तरफ से तो वो बोनाफाइड गलतियां थी, यानी वो नहीं जानते थे, लेकिन उनके कंसल्टेंट्स ने बहुत कुछ लिख दिया था। तो हमने ये जो पिछले साल Income Tax Ordinance 2001 में ये बोनाफाइड ओमिशंस और रॉन्ग स्टेटमेंट्स की बात लिखी गई है, उसको हमने काफ़ी यूज़ किया और इस साल पूरा साल हमने वो क्लाइंट्स जो और कंसल्टेंट्स की गलत टैक्स फाइलिंग की वजह से हमारे पास आए थे वहाँ पे बड़े सक्सेसफुली हमने यूज़ किया और इस पर फिर ट्रिब्यूनल ने और लाहौर हाई कोर्ट वगैरह ने भी फैसले दिए। हमारे केसेस नहीं, हमारे केसेस तो जो कंसर्न असिस्टेंट कमिश्नर कमिश्नर्स थे वही समझ गए, क्योंकि अगर कोई जेन्युइन बात हो तो उसमें ज़्यादा बहस करने की जरूरत नहीं है, एज लॉन्ग एज आप प्रूव कर सकें कि आपका जेन्युइन केस था। तो, तो ये बोनाफाइड अमेंडमेंट की लफ्ज़ यहाँ भी वेलकम, मैं समझता हूँ कि वेलकम चेंज है कि यहाँ पे अगर गलती हुई है और जेन्युइन है तो गुड डिक्लेरेशन जो डॉक्यूमेंट है उसको अमेंड करने की पावर कस्टम अथॉरिटीज को दे देनी चाहिए, बजाय कि कोई लंबा तरीका हो कि फेडरल बोर्ड तक एप्लीकेशन लिखनी हो। इससे क्या होगा, ट्रेड फैसिलिटेट होगा। जेन्युइन गलती की वजह से अगर माल रुका रह जाता है तो ऐसा नहीं होगा, और जहां फ्रॉड और शक होगा वहां कस्टम अथॉरिटीज अपनी डिस्क्रिशन यूज कर सकते हैं। क्लॉज 224 कहता है कि सेक्शन 98 में अलाउ किया जाएगा कलेक्टर को, ये मुख्तलिफ ऑफिस होल्डर्स हैं, कि कलेक्टर एक्सटेंड कर सकता है warehousing period for six months. इसका मतलब है जो सामान आपका वहां पड़ा है वो सिक्स मंथ्स और भी रखा जा सकता है। It will facilitate trade by reducing the processing time for request. तो एक फ्रेश रिक्वेस्ट देने के बजाय वही जो आपका माल आया था, हो सकता है डिस्प्यूट हो, हो सकता है कोई और इश्यूज हो, हो सकता है आपकी रिक्वायरमेंट ना हो, तो गवर्नमेंट चूंकि नए वेयर हाउसेज भी बनाने के लिए उन्होंने अमेंडमेंट्स काफ़ी किए हैं इस लॉ में, तो इस तरह से मेरा ख्याल है प्राइवेट सेक्टर को भी मौका दे रहे हैं। तो इस तरह करके मिल के private sector, public sector, businesses और आप जो टैक्स पेयर हैं, इन सारी बातों को समझ के Tax Dosti को आगे बढ़ा सकते हैं। आप देख रहे थे part four tax master class federal budget 2021। आपसे पार्ट फाइव में मुलाकात होती है। Thank you very much.